Tecno Pova 4 camera test and camera review. तो गाइस मेरे हाथ में है रिसेंटली लॉन्च हुआ टेक्नो की तरफ से Tecno Pova 4 वाला स्मार्टफोन। आज मैं स्मार्टफोन का एक कैमरा टेस्टिंग का टॉपिक और रिव्यू करने वाला हूँ। यहाँ पे चेक करते हैं कि एग्जैक्टली अगर आप इस Tecno Pova 4 को परचेस करते हो तो इसमें आपको कैमरा का क्वालिटी कैसा देखने को मिलता है। तो ये बेसिकली इसका एक बेसिक पार्ट वन होगा जिसमें मैं आपको बेसिक टाइप की कुछ टेस्टिंग करके बताऊंगा, कुछ फोटोग्राफ्स भी बताऊंगा, लेकिन इसके रिलेटेड मैं एक पार्ट टू भी कवर करूंगा जिसमें मैं आपको डिटेल में इस Tecno Pova 4 के कैमरा के बारे में डिटेल में रिव्यू दूंगा मेरे एक्सपीरियंस बेसिस में, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छा क्लैरिटी मिल जाएगा इस Tecno Pova 4 के कैमरा क्वालिटी को लेकर। तो यहाँ पर गाइस मैंने इस Tecno Pova 4 को लेकर और भी बहुत सारे टॉपिक मैंने कवर किए, खास करके बैटरी ड्रेन टेस्ट के टॉपिक, कंपैरिजन टॉपिक, आईफोन के साथ में भी मैंने इसका कंपैरिजन किया है बैटरी ड्रेन टेस्ट को लेकर। तो सारे टॉपिक्स आप वीडियो लिस्ट में जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। आज बारी है इस Tecno Pova 4 को लेकर एक कैमरा टेस्टिंग और इसका कैमरा रिव्यू करने का कि एक्जैक्टली इसमें आपको कैमरा क्वालिटी, पिक्चर की क्वालिटी कैसे देखने को मिलती है। तो गाइस अगर आप टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ। यहाँ पर गाइस मैंने एक और सेकंड यूट्यूब चैनल मैंने और यहाँ पे क्रिएट किया जिसमें मैं कंप्लीटली डिफरेंट टाइप के कंटेंट और वीडियोस वहाँ पर अपलोड करते रहता हूँ। तो जो सेकंड यूट्यूब चैनल है मेरा गाइस उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, मुझे वहाँ पर आप सपोर्ट कर सकते हैं। तो please support subscribe my second YouTube channel, link उसका डिस्क्रिप्शन में है। तो गाइस यहाँ पर जो स्पेशली टेक्नो के जो स्मार्टफोन है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, स्पेशली टेक्नो के पोवा सीरीज वाले स्मार्टफोन। तो मेरे पास Tecno Pova 2 भी है, Tecno Pova 3 भी है और इसके बाद अभी मैंने Tecno Pova 4 को भी परचेस किया जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है स्पेशली। तो मेरे जो इसमें सबसे काफ़ी ज़्यादा फेवरेट स्मार्टफोन जो अब तक का है वो Tecno Pova Tecno Pova 3 है, because उसका जो साउंड क्वालिटी है, जो एक तरीके से बैटरी बैकअप का क्वालिटी है, गेमिंग एक्सपीरियंस मेरा उसमें काफ़ी ज़्यादा बेटर होता है। लेकिन Tecno Pova 4 को मैं अभी जस्ट रिसेंटली यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें मुझे एक चीज़ है जो मुझे थोड़ा ज़्यादा बेटर लगता है इन टर्म्स ऑफ गेमिंग के मामले में। ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा बेटर है because इसमें मीडियाटेक का जी नाइन्टी नाइन का प्रोसेसर आता है और कहीं ना कहीं ये स्मार्टफोन आपको गेमिंग के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेटर रिजल्ट देगा। तो Tecno Pova 4 में यहाँ पर कैमरा की बात करें तो यहाँ पर इसके बैक साइड में जो कैमरा आता है गाइस वो है फिफ्टी मेगापिक्सल का ए आई कैमरा है और फ्रंट में आता है एट मेगापिक्सल का कैमरा। तो यहाँ पे जैसे आप इसके कैमरास के सेटिंग्स में जाते हो तो यहाँ पर आपको क्या क्या सेटिंग देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इसके सेटिंग्स को चेकआउट करते हैं तो ये एक इसका शॉर्ट वीडियोस का ऑप्शन है जो आपको इसमें देखने को मिलता है जनरल केसेस में। तो ये है इसमें आप जो शॉर्ट वीडियोस आपको वीडियोस का ऑप्शन मिलता है। वीडियोस में आप यहाँ पे max to max two K video को इसके अंदर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। Two K ten eighty P sixty F P S का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद ten eighty P thirty F P S का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद seven twenty P thirty F P S का आपको कैमरा का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। Then इसके बाद यहाँ पर इसके ए आई कैमरा का ऑप्शन है, ब्यूटी का ऑप्शन है, पोर्ट्रेट का ऑप्शन है, सुपर नाइट ऑप्शन मिलता है यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड उसके बाद यहाँ पर अगर आप इसके सेटिंग्स में जाओ तो टोटल आपको shutter sound, grade, location, customize volume pattern, shutter sound, उसके बाद टच कैप्चर का ऑप्शन मिलता है, पर्सनलाइज वाटरमार्क। इसके बाद आप यहाँ पे टाइमर को सेट कर सकते हो, जो भी आपको टाइमर यहाँ पे सेट करना है, अदरवाइज आप इसको ऑफ रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ऑटो एंग मोड का ऑप्शन मिलता है, फिंगरप्रिंट ऐसे शटर का, रिस्टोर डिफॉल्ट, that's it. तो अगर बात करूँ यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ओनली फोटोग्राफ्स की, यानी कि ओनली फोटो क्लिक की, तो आपको यहाँ पे टोटल चार मोड मिलते हैं, A I camera, beauty, portrait and super night. तो यहाँ पर मैं एक चीज़ के बारे में श्योर हूँ कि जो सुपर नाइट वाला जो फीचर है इस कैमरा क्वालिटी इसमें आपको बहुत ज़्यादा बेटर मिलता है। स्पेशली नाइट में तो आपको क्वालिटी बेटर मिलता है। इवन आप सुपर नाइट फीचर का यूज़ करके अगर आप डे में भी अगर आप कोई पिक्चर को आप क्लिक करते हो तो आपका जो फोटो एक्सपीरियंस है वो भी बहुत ज़्यादा बेटर होने वाला है। तो यहाँ पर मैं इसका एक एक फोटोग्राफ यहाँ पे क्लिक करता हूँ जिससे कि आपको आइडिया आएगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैं छोटा सा एक पिक लेता हूँ एंड यहाँ पर देखते हैं कि इसका फोकसिंग मोड कैसा देखने को मिलता है। तो अभी यहाँ पे मैं यूज़ करूँ ए आई कैमरा और ए आई कैमरा में यहाँ पर आप देखोगे तो अभी जो बज रहे हैं गाइस, अभी बज रहे हैं आफ्टरनून के, यानी कि पौने तीन बज रहे हैं। तो टाइम के हिसाब से यहाँ पर जो इसका जो स्क्रीन व्यूइंग एंगल है, जो स्क्रीन का जो ब्राइटनेस है वो आपको ऑटोमेटिक बेसिस पे इतना ब्राइटर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर यहीं पर मैं इस वीडियो को 12 बजे या 10 बजे अगर शूट करता हूँ तो यहाँ पर जो इसका पिक्चर क्वालिटी है वो आपको थोड़ा लाइट वेटेड में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका फोकसिंग मोड देखते हैं। तो ये मैंने इसको यहाँ पे क्लिक किया एंड then इसके बाद यहाँ पर इसको अगर मैं कैप्चर करूँ तो ये मैंने इसका फोटोग्राफी क्लिक किया। तो ये है एक नॉर्मल साइज का पिक जो कि मैंने एआई कैमरा का यूज़ करके लिया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं इसका जूम करूँ, जूम करने के बाद तो एक चीज़ मुझे इसमें यहाँ पे कहना पड़ेगा कि टेक्नो ने इस बार कैमरा क्वालिटी में थोड़ा बेटर इंप्रूवमेंट किया गया, बिकॉज यहाँ पे मैक्स लेवल का जब मैं जूम करता हूँ तो यहाँ पर जो पिक्चर का जो ब्लरने का जो इफेक्ट है वो आपको यहाँ पे बहुत ही कम देखने को मिलता है, राइट। यहाँ पर अगर आप ध्यान से इसको नोटिस करो तो, नहीं तो मोस्टली स्मार्टफोन्स में अगर आप नोटिस करते हो तो यहाँ पर आपका जो कैमरा क्वालिटी है, यानी कि जो भी आपका यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी आता है वो आपको ज़्यादा ब्लर देखने को मिलता है। यहाँ पे भी मैंने इसका मैक्स लेवल का जूम किया है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ब्लर इफेक्ट यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन इतना भी ज़्यादा यहाँ पर दिख नहीं रहा है। लेकिन मैं इस बार मैं श्योर हूँ कि जो मेरे पास Tecno Pova 2 का भी स्मार्टफोन है जिससे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो उसमें पिक्चर जो Tecno Pova 2 का कैमरा क्वालिटी वो ज़्यादा बेटर है Tecno Pova 4 के कंपेयर में। That's it. और यहाँ पे ये था बेसिकली इसका एआई का, और इसके बाद इसने जो बैकग्राउंड है उसको भी इसने अच्छे तरीके से कैप्चर किया और जो ऑब्जेक्ट है उसको भी इसने प्रॉपर तरीके से कैप्चर किया, और ये फोटो क्वालिटी में बहुत ज़्यादा मैटर करता है। उसके बाद यहाँ पे ब्यूटी ऑप्शन मिलता है। ब्यूटी में भी आपको ऑलमोस्ट जो क्वालिटी है वो आपको सेम टू सेम देखने मिलता है, लेकिन एआई के कैमरा में जो पिक्चर क्वालिटी है वो आपको और थोड़ा बेटर विजिबिलिटी के साथ में इस Tecno Pova 4 में देखने को मिलता है। अब इसके बाद ये मैंने क्लिक किया है, ये ब्यूटी का ऑप्शन क्लिक किया है, तो ब्यूटी में भी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो ब्लरनेस का जो इफेक्ट है वो आपको ऑलमोस्ट सेम ही देखने मिलता है यहाँ पे। लेकिन हाँ, एआई कैमरा के कंपेयर में आपको थोड़ा बेटर टाइप का यहाँ पर ब्लरनेस इफेक्ट कम देखने को मिलता है और ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है, राइट। एंड देन फाइनली अगर मैं बात करूँ यहाँ पे दोनों को साइड में रखें, जो फाइनली जो ऑप्शन है सुपर नाइट का, ये जो क्वालिटी है गाइस इसमें आपको प्रो लेवल का यानी कि ब्यूटी एआई कैमरा पोर्ट्रेट के कंपेयर में आपको जो क्वालिटी है पिक्चर का वो बहुत ज़्यादा बेटर देखने मिलेगा। अब यहाँ पर सुपर नाइट फीचर का यूज़ करके फीचर, तो पहली बात अगर मैं इसको कैमरा के क्लोज लाऊँ तो ये ऑब्जेक्ट को कैप्चर कर रहा है, लेकिन फिर थोड़ा सा इसमें डिले ले रहा है, राइट। तो इसको थोड़ा सा इतना करता हूँ तो प्रॉपर तरीके से कैप्चर कर लेता है, लेकिन अगर मैं फिर से इसको थोड़ा क्लोज लाऊँ कैमरा के तो ये ऑब्जेक्ट को कैप्चर करने में थोड़ा सा ये इशू कर रहा है। तो इतने से मैं इतने से मैं ये प्रॉपर ऑब्जेक्ट को कैप्चर कर रहा है, लेकिन अगर मैं इसको और क्लोज लाऊँ तो ये कैप्चर करने में थोड़ा सा मूवमेंट ले रहा है। तो अब इसके बाद अगर मैं स्क्रीन पर टैप करूँ तो ये प्रॉपर तरीके से इसको कैप्चर कर लेगा, राइट। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा इसका पिक ले लेते हैं। तो ये प्रोसेसिंग के लिए यहाँ पे टाइम लेता है बिकॉज ये आपकी पिक्चर क्वालिटी को बहुत ज़्यादा बेटर बनाता है। अब यहाँ पर ये जो पिक मैंने लिया ये सुपर नाइट फीचर का यूज़ करके लिया है, और यहाँ पर गाइस देखोगे तो क्वालिटी और भी ज़्यादा बेटर है, यानी कि एआई कैमरा और ब्यूटी कैमरा के कंपेयर में सुपर नाइट में जो क्वालिटी है वो आपको पिक्चर का और भी ज़्यादा शार्प एंड क्लियर देखने मिलता है। लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन एआई और ब्यूटी के कंपेयर में थोड़ा सा आपको क्लियरिटी यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा। That's is all about. अब यहाँ पर गाइस मैंने इस Tecno Pova 4 के इस 50 मेगापिक्सल कैमरा का यूज़ करके मैंने इस कुछ फोटोग्राफ्स को यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, जिसे यहाँ पे वन बाय वन रिव्यू करता है। तो लेट्स चेक आउट करते हैं सारे फोटोग्राफ्स को।
तो गाइस ये जितने भी सारे अपने पिक्स देखे हैं ये सारे के सारे मैंने इस Tecno Pova 4 के 50 मेगापिक्सल कैमरा का यूज़ करके और सुपर नाइट फीचर का यूज़ करके मैंने यहाँ पे क्लिक किया है। तो that's is all about. Comment में जरूर बताना कि यहाँ पर आपको इसका कैमरा क्वालिटी कैसा लगा। और ये बेसिकली इसका पार्ट 1 है जिसमें मैंने आपको बेसिक टाइप का कैमरा टेस्टिंग किया है। इसके रिलेटेड पार्ट 2 भी मैं कवर करने वाला हूँ जिसमें मैं डिटेल में इसके कैमरा टेस्टिंग करने वाला हूँ। तो पार्ट 2 के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ मैंने इस Tecno Pova 4 को लेकर और भी बहुत सारे टॉपिक्स मैंने कवर किए जिसे आप वीडियो लिस्ट में जाकर आप ईजिली चेकआउट कर सकते हैं। I hope like this information. Thanks for watching.